तो कौन है ये Invisible Entity और Smarty pie के वर्ल्ड में ये कहाँ से आया और ये किसका बेटा है और किसका बाप है, ये सब चीज़ें आपको इस वीडियो में पता चल जाएंगी। उसके लिए बस आपको वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब। ढाई सौ साल पहले जब एक Entity का जन्म होने वाला था और किसी को भी नहीं मालूम था कि एक ऐसी Entity आने वाली है जो कि पूरा तहलका मचा देगी। एक विलेज थी जहाँ पे लोग बहुत अच्छे से रहते थे, एकदम खुशहाल जीवन बीतता था उन लोग का। और उधर एक राजा भी था जो कि बहुत अच्छा था और दयालु भी था। और वो विलेज का राजा कोई और नहीं बल्कि विजर्ड ही था। विजर्ड ने अपनी इमेज उस टाइम इतनी अच्छी बना ली थी लोगों के सामने कि लोग उसे कृपालु, दयालु, आलू भी समझ के रखते थे। इस विलेज का नाम किंग्सलैंड था जहाँ पे अभी Smarty pie राज करते हैं। उसके पापा का नाम था ल्यूक और उसकी मम्मी का नाम था एल्सा। उस गांव में एक परंपरा थी कि अगर कोई भी घर में बेबी होता है तो वो पहले राजा को दिखाएगा अपने। और वैसा ही हुआ, वो लोग उसको विजर्ड के पास लेके गए। विजर्ड ने उसको अपनी गोद में लिया तो उसको कुछ अजीब सा फील हुआ अंदर अंदर से। और उसके बाद जो हुआ वो एकदम अनएक्सपेक्टेड था। उस बच्चे ने विजर्ड की गोद पर टॉयलेट कर दिया।
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
अब अगर आपकी बेइज्जती होगी तो आप क्या करोगे, हमें कमेंट में बताना। और वही चीज़ की विजर्ड ने। भाई विजर्ड ने बच्चे से भी बदला ले लिया, बच्चे को भी नहीं छोड़ा। उसने उसको श्राप दिया कि तू हमेशा के लिए इनविजिबल हो जाएगा और किसी को नहीं दिखेगा। विजर्ड को लग रहा था कि अब उसके बुरे दिन आने वाले हैं, लेकिन विजर्ड को नहीं पता था कि कुछ सालों बाद विजर्ड के ही बुरे दिन आने वाले हैं। और कुछ सालों बाद जब वो Invisible Entity बड़ी हुई तब उसने बहुत कड़ी तपस्या की, तो भगवान ने खुश होकर उसे वरदान दिया कि वो फ्यूचर और पास्ट देख सकता है। उस Invisible Entity ने इंसानों को बहुत टाइम बाद देखा था क्योंकि वो कड़ी तपस्या कर रहा था। तो जब उसने Smarty pie को देखा तब उसने तुरंत Smarty pie पे हमला कर दिया, क्योंकि उसे कहीं से पता चला था कि Smarty pie और विजर्ड बहुत अच्छे दोस्त हैं। लेकिन रियलिटी तो आप सब लोग जानते हो। ढाई सौ साल बाद विजर्ड और Invisible Entity आपस में मिले आमने सामने, तो उन दोनों ने बिना कुछ सोचे समझे सीधा फाइट शुरू कर दिया। तो Invisible Entity ने एक अनब्रेकेबल ब्लॉक से बना हुआ एक ट्रैप बना के रखा था जिसमें विजर्ड को उसने गिरा दिया मार के।
उसका ओपोनेंट सिर्फ विजर्ड ही नहीं बल्कि Smarty pie भी था। इसलिए जब Smarty pie को पता चला कि विजर्ड एक गड्ढे में गिर चुका है जिसको Invisible Entity ने ट्रैप करके रखा है, तो जब Smarty pie ने अंदर देखा तब विजर्ड रो रहा था और मम्मी मम्मी चिल्ला रहा था। लेकिन अचानक से पीछे से Invisible Entity Smarty pie को अंदर धक्का दे देती है, लेकिन Smarty pie तो ठहरे पार्को गॉड और Clutch गॉड, तो उन्होंने अपना Clutch स्किल्स दिखाया और बाहर आ गए।
कभी कभी लगता है कि आप उन्हीं भगवान है।
फिर उसने कुछ दिन मेहनत की तो उसे बहुत सारी सुपर पावर्स मिल गई थी और उसे ये सब सुपर पावर्स किंग ओडिन की वजह से मिली थी। ओडिन को तो आप भली भांति जानते हो, एकदम अच्छे से जानते हो कि वो कैसा है। उस Invisible Entity का मेन मोटिव है उस किंगडम को हड़पना जो अभी Smarty pie के पास है। तो Smarty pie सावधान रहे। और उस Invisible Entity का एक बेटा भी है जो कि कोई और नहीं बल्कि अपना कमांडर ही है, लेकिन वो दोनों बिछड़ गए थे, वरना कमांडर भी आज एक बुरी Entity बन चुका होता। और वो उस कमांडर का विजर्ड ने ब्रेन वॉश भी कर दिया था, तो उसको पता भी नहीं था कि उसके पापा कोई और नहीं बल्कि Invisible Entity ही है। इसी वजह से कमांडर इतना फास्ट दिमाग वाला और इतना पराक्रमी है। लेकिन अगर उस Invisible Entity पे विजिबिलिटी का पोर्शन पड़ता है तो उसकी पावर्स भी धीरे-धीरे कम होने लगती है, जैसे Smarty pie की स्किन फेड होने के बाद हुई थी। विजिबिलिटी का पोर्शन पड़ते ही उसकी भी स्किन हल्की सी फेड हो जाएगी, लेकिन वो विजिबिलिटी का पोर्शन बहुत पुराने ज़माने में था और वो यूज़ हो चुका है। तो Smarty pie टाइम मशीन का यूज़ करके वहाँ जा सकते हैं, या फिर Smarty pie को टेम्पल ऑफ नॉच की पूजा करनी पड़ेगी तो ही Smarty pie को विजिबिलिटी का पोर्शन मिल सकता है। Smarty pie को ही उस Invisible Entity को ख़त्म करना होगा हमेशा के लिए, क्योंकि वो ना तो विजर्ड की बस की बात है और ना ही टेम्पल ऑफ नॉच के बस की बात है, क्योंकि उस Entity को वरदान मिला था कि कोई भी भगवान उसको नहीं ख़त्म कर सकता। तो क्या लगता है आपको, कौन है वो Invisible Entity? हमें कमेंट्स में बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।